सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, सूक्ति श्रृंखला में आज हम आपके लिए सोलहवीं सूक्ति को लेकर के आए हैं। सूक्ति ये लिखी हुई है, परंतु सूक्ति को समझाने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये सूक्ति प्रसिद्ध है, किसी ग्रंथ में ये आई हुई है, कहीं पढ़ी हुई है, परंतु इस सूक्ति का जो अर्थ है उस अर्थ से हम सहमत नहीं हैं। परंतु सूक्ति प्रसिद्ध है इसलिए हम आपके लिए इसको प्रस्तुत कर रहे हैं। इस सूक्ति का जो तात्पर्य है उस तात्पर्य से हम बिल्कुल भी सहमत नहीं हैं और कोई भी अच्छा व्यक्ति, समझदार व्यक्ति सहमत नहीं होगा। केवल आपकी जानकारी के लिए सूक्ति को यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूं, ये ध्यान देंगे। सूक्ति है अधरेष्वमृतं हि योषितां हृदि हलाहलमेव केवलम। कोई लेखक है, वो कहता है कि जो योषितां माने स्त्रियां होती हैं, उन स्त्रियों के अधरेषु माने इन ओठों पर ही अमृतम ही माने अमृत माने मीठी मीठी बातें रहती हैं। अर्थात जो स्त्रियां होती हैं उनके ओठों पर मधुर वाणी होती है, अर्थात वो बहुत मीठा मीठा बोलती हैं। और आगे लेखक कहता है कि हृदय हला हलमेव केवलम, परंतु जो अंदर हृदय में उनके हलाहल होता है, अर्थात आ, विपरीत विचार होते हैं, मुख से कुछ बोलते हैं और अंदर कुछ विचार करते हैं। इस लेखक का ऐसा कहना है। परंतु ये जो बात है लेखक की, कि लेखक की बात केवल स्त्रियों पर ही घटित नहीं होती है, ये सभी लोगों पर घटित होती है, चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो, ठीक है। परंतु मध्यकाल में मित्रों आ जो ग्रंथ हैं पुरुष प्रधान लिखे गए हैं, पुरुषों ने प्राय करके लिखे हुए मध्यकाल में, तो उसी प्रकार का लेखक भी कोई पुरुष है, उसने इस बात को लिखा है, परंतु इस बात से हम बिल्कुल भी सहमत नहीं है। केवल आपकी जानकारी के लिए इस सूक्ति को हमने यहाँ पर रखा है। हमारा ऐसा मानना है कि कोई भी व्यक्ति, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, वो मीठा बोल सकता है, उसके मन के अंदर कुविचार हो सकते हैं, हैं कुदृष्टि हो सकती है। तो इसमें स्त्री और पुरुष का हम कोई पक्षपात नहीं करेंगे, सबके ऊपर घट सकती है, सभी के अंदर अच्छे विचार हो सकते हैं, अच्छा व्यवहार हो सकता है, सुदृष्टि हो सकती है, सुविचार हो सकता है। कोई स्त्री भी मीठा बोलती है, अंदर से भी बहुत सुविचार वाली है, कोई पुरुष है वो ऊपर से बहुत मीठा बोलता है पर अंदर से कुटिल हो सकता है, कोई परेशानी। तो इसलिए लेखक की बात से हम इस बात से सहमत नहीं हैं कि वो एक पक्ष को लेकर के कह रहे हैं। हमें ऐसा मानना चाहिए कि लोगों में हमें कुछ लोग ऐसे दिखाई देते हैं कि वो मीठा बोलते हैं और उनके अंदर कुटिलता होती है, अर्थात ऐसे लोगों से बच के रहना चाहिए। ये इस सूक्ति का मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं। तो इतना ही समझिएगा, हम मानवता के विरुद्ध कोई सिद्धांत आपको नहीं बताएंगे, क्योंकि हम मानवतावादी हैं, सुधारवादी हैं, समन्वयवादी हैं और शांतिवादी। devvani sanskritam YouTube channel भी इसी के लिए कार्य कर रहा है। आप सभी पुण्य आत्माओं को कोटि कोटि नमन। सर्वेभ्यो नमः।